हे दोस्तों आप लोग देखे हैं Funny Science और यहां पर आज मेरे पास है Pepsi के दो कैन जिन्हें कि मैंने कलर करके रखा है white color से और black color से तो आज हम लोग इनके साथ करेंगे एक practical जिहां practical करेंगे और वो है यह है कि which color absorb more heat और यहां पर लिखा हुआ है कि अगर ज्यादा light absorb की गई है त सारी light की wavelength को absorb कर लेता है जबकि white color light की सारी की सारी wavelength को reflect कर देता है तो चले इस बात को हम लोग प्रैक्टिकल कर सूप प्रूफ ही कर देते हैं तो मैं दूप में black can को और white can को रख दूँगा और फिर इसमें भर दूँगा पानी और फिर दो तीन घंटे बाद मैं इस पानी के temperature चेक कोरेंगा पहले वाले temperature के मुखाबले और हमें मालूम चल रहेगा कि कौन जारा heat absorb किया तो मैंने पानी भाद दिया है सबसे पहले सुरुवाती temperature हम लोग ना अप लेते हैं तो इसमें वातावाण का temperature है 36 degree celsius तो पानी का है इस समय इस समय पानी का temperature है 21.7 degree celsius black can में तो इससे हम लोग 22 degree मान सकते हैं और white can के पानी का temperature भी दिख लेते हैं वैसे है तो सेम ही पानी लेकिन कुछ बहुत अंतर हो जाता है तो इसका है 21.9 degree celsius तो यह है initial temperature जब मैंने practical के लिए रखा है इन दोनों के दूप में तो चलिए अभी का time देख लेते हैं अभी का time है 9 बच का और 40 मिनट तो कुछ समय तक इसे दूप में पढ़ा रहने देते हैं और अभी time हो गया लग बग 12 ही बजने वाले हैं इनने दूप से हटा लेते हैं और इनके पानी का temperature अलग अलग चेक कर लेते हैं और इससे हमें माने चलिए कि किस कैन ने ज्यादा हिट अब्जॉर्ब की तो सबसे बहले ब्लैक कैन में भरी पानी का temperature तो ब्लैक कैन में भरी हुए पानी का temperature है 42.9 दिग्री सेल्सिस तो काफी ज्यादा temperature पानी का बढ़ चुका है इतने समय में तो चलिए अब हम लोग चेक कर लेते हैं सब हैट कैन म इस बात से प्रूफ हो जाता है कि ब्लैक कलर ही ज्यादा हिट को एब्जॉर्ब करता है इसी वज़र से ब्लैक कलर के कैन में भरा हुआ पानी ज्यादा गर्म हुआ ये तो एक छोटा सा experiment ही था लेकिन इसके अलावा और भी बहुत सारे amazing वीडियो देखने के लिए मेरी चै सब्सक्राइब कर लिया तो बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा